Hello, welcome to Ken Studies. CAPF AC 2020 के लिए टेस्ट 12 पेपर 2 एक्टिव हो चुका है। इनफैक्ट कल एक्टिव हो चुका है संडे को। जिनको भी टेस्ट देना है वो आप Ken Studies पे दें। देखो अब शायद फिफ्थ के बाद जो भी है, फिफ्थ को मीटिंग होना है यूपीएससी का, उसके बाद जो भी है आपका नोटिफिकेशन वगैरह से संबंधित चीजें जल्दी ही पब्लिश होगी और मोर और लेस आई होप कि सितंबर में फिफ्टीन सितंबर के आसपास एग्जाम आपका हो जाएगा, होना चाहिए। तो अभी हम फुल श्योरिटी से नहीं कर सकते हैं जब तक कि यूपीएससी अपना प्रॉपर फाइनल नहीं निकाल देता है, बट आई होप कि फिफ्टीन सितंबर के आसपास हो ही जाना चाहिए। तो कुछ भी क्वेश्चंस क्यूरी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं या फिर हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। और मैं बार-बार यही बोलता हूं कि टेस्ट आप देते रहिए ताकि आपका इवेल्युएशन एज वेल एज आपका जो इम्प्रूवमेंट, जो परफॉर्मेंस, जो इम्प्रूवमेंट परफॉर्मेंस में है वो होता रहे। क्योंकि एक दिन में ऐसा नहीं होगा कि आज आप इंग्लिश लिखना नहीं जानते हैं तो कल से अचानक लिखने लगेंगे। तो इट्स बेटर है कि आप प्रैक्टिस करें। वो जो कहते हैं ना कि practice makes man perfect, in fact man कहना uh, सही नहीं है, practice makes a person perfect, चाहे वो किसी भी फील्ड में हो। Okay, thanks for watching this.